Hello everyone and welcome to DSguruji and start करते हैं rajasthan GK के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और आज का जो अपना टॉपिक है वो है प्रजामंडल। आज हमने प्रजामंडल टॉपिक इसलिए लिया है क्योंकि प्रजामंडल एक ऐसा टॉपिक है, जयपुर प्रजामंडल हो, हाड़ौती प्रजामंडल हो, बूंदी प्रजामंडल हो, कोई सा भी प्रजामंडल हो, उससे एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो अक्सर पूछे जाते हैं कि ये व्यक्ति कौन से प्रजामंडल से संबंधित है या इनमें से कौन सा व्यक्ति है जो इस प्रजामंडल से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर हमने ब्रीफली इसको तैयार किया है, इसका संक्षिप्त विवरण हम यहाँ पर आपको देंगे जिससे आपको इजीली याद हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन वहाँ पर प्रजामंडल से बनने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि प्रजामंडल का उद्देश्य क्या होता है। जो रियासती कुशासन हो वो उसमें व्याप्त बुराइयों को समाप्त करने के लिए जो नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करना इसका उद्देश्य होता है और रियासतों से उत्तरदायी शासन की स्थापना करना इसका सबसे मेन उद्देश्य होता है। अब हरिपुरा अधिवेशन आया है, इसमें हरिपुरा अधिवेशन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे हमेशा क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम में, तो इसके बारे में अपन जानेंगे। सन 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में रियासतों की जनता को अपने अपने राज्यों में उत्तरदायी शासन का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए स्वतंत्र संगठन बनाकर आंदोलन करने और जन जागृति फैलाने का आह्वान किया गया। जवाहरलाल नेहरू अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद के अध्यक्ष बने। इस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार निर्णय लिया कि कांग्रेस को रियासती जनता के संघर्ष में साथ देना चाहिए। अब अपन जानेंगे दोस्तों प्रजामंडल के बारे में, राजस्थान के जितने भी प्रजामंडल हैं उनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले है अपना जयपुर प्रजामंडल। अब इनके लिए अपने को क्या-क्या जानकारी होना जरूरी होता है, एक तो ये हो कि इसकी स्थापना कब हुई, एक तो वो याद रखना चाहिए, इसमें कौन-कौन लोग शामिल थे एक वो याद रखना चाहिए, और कोई इसकी विशेषता हो तो वो तो ये ब्रीफली हमने आपके लिए तैयार किया है ताकि आपको इजीली याद हो जाए। तो जयपुर प्रजामंडल, इसकी स्थापना हुई थी 1931 में और इसके जो संस्थापक थे वो थे कर्पूर चंद्र पाटनी और इसके साथ जमनालाल बजाज, अर्जुन लाल सेठी, पंडित हीरालाल शास्त्री, चिरंजी लाल अग्रवाल, गुलाब चंद्र कासलीवाल और दौलतमल भंडारी, ये सब लोग इसमें सम्मिलित थे। तो वहां पर कभी-कभी क्या कर देता है, एक तरफ आपको दे दिया जाता है प्रजामंडल का नाम और दूसरी तरफ दे दिया जाता है उसके संस्थापक का नाम। तो वहां पर कभी-कभी हमें वो ऐसे सुमेलित करने वाला भी दे दिया जाता है कि इसको इससे मिलाइए, तो हम ऐसे तरह से मिला सकते हैं। या कभी-कभी पूछ भी लिया जाता है कि कर्पूर चंद्र पाटनी, जमनालाल बजाज, अर्जुनलाल सेठी ये कौन से प्रजामंडल से संबंधित है, या ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो जयपुर प्रजामंडल है उसमें से कौन संबंधित नहीं है। तीन नाम दे दिए ऐसे और एक अलग दे दिया, तो इस तरह से भी वो बन सकता है। कैसे भी प्रजामंडल से क्वेश्चन जरूर बनता है। लेकिन अब इसकी विशेषताएं जो है, ये राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल था जयपुर प्रजामंडल। जयपुर प्रजामंडल के प्रथम अधिवेशन में कस्तूरबा गांधी ने भाग लिया था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
इसके बाद आता है अपना बूंदी प्रजामंडल। इसकी भी स्थापना 1931 में हुई थी। इसके संस्थापक थे कांतिलाल, नित्यानंद सागर, हरिमोहन माथुर, ऋषि दत्त मेहता और ब्रज सुंदर शर्मा। ये जो थे ये थे इसके संस्थापक और इसकी भी स्थापना हुई थी 1931 में। इसके बाद आ जाता है अपना मारवाड़ प्रजामंडल। मारवाड़ प्रजामंडल की जो तिथि थी वो थी 1934। अब इसके जो संस्थापक थे वो थे जयनारायण व्यास, भंवरलाल सर्राफ, आनंदराज सुराणा, अभयमल जैन व अचलेश्वर प्रसाद शर्मा, चांदमल सुराणा, रणछोड़ दास गट्टानी, मथुरादास माथुर और इंद्रमल जैन। और दोस्तों छोटी मोटी बात नहीं, RAS के एग्जाम में भी प्रजामंडल से क्वेश्चन पूछा गया है और जो एलडीसी का एग्जाम है उसमें भी इनसे क्वेश्चन पूछे गए, तो हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन जरूर आते हैं। इसके बाद है अपना हाड़ौती प्रजामंडल। हाड़ौती प्रजामंडल जो है इसके संस्थापक है पंडित नैनूराम शर्मा, प्रभुलाल विजय। इससे भी क्वेश्चन आ चुका है कि हाड़ौती प्रजामंडल के संस्थापक कौन है, तो वो है पंडित नैनूराम शर्मा। और इसकी तिथि जो है यह है 1934 में इसकी स्थापना हुई। इसके बाद है सिरोही प्रजामंडल। इसके संस्थापक है गोकुल भाई भट्ट और जवाहर मल सिंघी, ये इनके साथ थे। तिथि इसकी 1934 है और इसकी विशेषताएं हैं 23 जनवरी 1939 को श्री गोकुल भाई भट्ट के निर्देशन में सिरोही प्रजामंडल का मुख्यालय मुंबई सिरोही से मुंबई से सिरोही में स्थानांतरित किया गया था। इसके बाद है बीकानेर प्रजामंडल अपना जो है इसके संस्थापक है मेघाराम वैद्य, मुक्ता प्रसाद इनके साथ थे, इन इसमें शामिल थे रघुवर दयाल गोयल, स्वामी गोपाल दास और सत्यनारायण सर्राफ, ये इसके साथ सम्मिलित थे मेघाराम वैद्य जी के साथ। और इसके बाद ही इसकी तिथि थी 4 अक्टूबर 1936 और इसका जो हुआ था विशेषताएं हैं कि ये कलकत्ता में स्थापित किया गया था बीकानेर प्रजामंडल। इसके बाद है भरतपुर प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे किशन लाल जोशी, इससे भी क्वेश्चन बन चुका है। मास्टर आदित्येंद्र, गोपीलाल यादव, युगोल किशोर चतुर्वेदी, ठाकुर देशराज और गौरीशंकर मित्तल ये इसमें सम्मिलित थे। अब इसकी जो तिथि है वो है अपने मार्च 1938 में इसकी शुरुआत हुई थी। इसके बाद है शाहपुरा प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे श्री रमेश चंद्र ओझा, लादूराम व्यास, अभय सिंह डांगी व श्री माणिक्यलाल वर्मा। ये इसके संस्थापक जो थे वो थे रमेश चंद्र ओझा और बाकी जो व्यक्ति है वो इसके साथ सम्मिलित थे, प्रजामंडल से ये संबंधित है। और तिथि इसकी थी 18 अप्रैल 1938, मार्च में उसका संस्थापक हुआ, फिर अप्रैल में इसकी संस्थापना हो गई। इसके बाद है विशेषताएं, तो शाहपुरा प्रथम देशी व एकमात्र राजपुरा राजपूताना रियासत थी जहां सर्वप्रथम जनतांत्रिक व पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस पूर्व में। इसके बाद है मेवाड़ उदयपुर प्रजामंडल, या तो मेवाड़ प्रजामंडल कहो या उदयपुर प्रजामंडल कहो, जिसके संस्थापक थे माणिक्यलाल वर्मा। इसके जो अन्य सदस्य थे वो थे बलवंत सिंह मेहता, भैरूलाल भैया और रमेश चंद्र व्यास। इसकी जो तिथि थी वो थी 24 अप्रैल 1938 और इसकी जो विशेषताएं थी वो मेवाड़ का जो वर्तमान शासन किया वो किया था माणिक्यलाल वर्मा द्वारा रचित पुस्तक है ये एक, इसके लेखक है माणिक्यलाल वर्मा और ये भी लेखक का नाम और इनकी जो कृति है वो भी ध्यान रखनी है आपको, क्योंकि कभी-कभी आपको कृति का नाम दे देता है और लेखक का नाम दे देता है और बोल दिया जाता है कि सुमेलित कीजिए, तो इस तरह से आप वहाँ पर सुमेलित कर सकते हो या फिर वो डायरेक्टली भी पूछा जा सकता है तो आप आंसर करेक्ट करके आ सकते हो। इसके बाद है अलवर प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे हरिनारायण शर्मा और इसके अलावा जो व्यक्ति सम्मिलित थे वो थे कुंज बिहारी लाल मोदी, मास्टर भोलानाथ और भवानी शंकर शर्मा। इसकी जो तिथि थी वो थी 1938। इसके बाद है धौलपुर प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे कृष्ण दत्त पालीवाल व ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु और इंदुलाल जोहरी, ये इसमें सम्मिलित थे और इनके जो वो संस्थापक थे वो थे कृष्णदत्त पालीवाल। इसके बाद आता है कोटा प्रजामंडल। इसका भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और इसके जो संस्थापक थे वो थे पंडित नैनूराम शर्मा एवं अभिन्न हरि, ये दोनों इसके संस्थापक थे। तनसुख लाल मित्तल, शंभुदयाल सक्सेना, वेणी माधव, नाथूलाल जैन और मोतीलाल जैन, ये सब लोग जो थे इनके साथ शामिल थे और इसकी तिथि थी 1939। और इसकी जो विशेषताएं वो है कि नयनुराम शर्मा जो थे वो कोटा में जन जागृति के जनक माने जाते हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कोटा में जो जन जागृति के जनक है वो कौन है, तो वो है पंडित नैनूराम शर्मा। इसके बाद है करौली प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे त्रिलोक चंद्र माथुर और इनके साथ जो सम्मिलित थे वो थे चिरंजी लाल शर्मा, मान सिंह और इसकी तिथि थी अप्रैल 1938। इसके बाद आता है किशनगढ़ प्रजामंडल। इसके संस्थापक थे कांति चंद्र चौथानी, महमूद व जमाल साहब, ये इनके साथ सम्मिलित थे और तिथि थी इसकी 1939। फिर है कुशलगढ़ प्रजामंडल। इसके संस्थापक जो थे वो थे भंवरलाल निगम एवं श्री जोशी और इसकी तिथि थी अप्रैल 1942। इसके बाद का जो प्रजामंडल है वो है डूंगरपुर प्रजामंडल। संस्थापक है इसके श्री भोगीलाल पांड्या, अन्य सदस्य हैं गौरीशंकर उपाध्याय, हरिदेव जोशी और इसके बाद है शिवलाल कोटड़िया, माणिक्यलाल वर्मा और भीखा भाई, ये इसके सदस्य थे और तिथि थी 1 अगस्त 1944। बांसवाड़ा प्रजामंडल, ये जो है बांसवाड़ा प्रजामंडल, इसके संस्थापक थे भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी और इसके जो अन्य सदस्य थे वो थे हरिदेव जोशी, धूलजी भाई, मणिशंकर नागर और रामलाल। और इसके अलावा भी इसके और भी व्यक्ति इसमें सम्मिलित थे, वो थे राधा वल्लभ सोमानी, रतन लाल राधा वल्लभ, सोमानी और रतनलाल, ये लोग इसमें सम्मिलित थे। और इसकी जो तिथि थी वो थी twenty seventh of May nineteen forty five. जो प्रतापगढ़ प्रजामंडल थे उसके संस्थापक थे चुन्नीलाल और अमृतलाल पायक और तिथि थी इसकी 1945। जो जैसलमेर प्रजामंडल है उसके संस्थापक थे मीठालाल व्यास और अन्य सदस्य थे सागरमल गोपा, शिवशंकर गोपा, मदन लाल पुरोहित, लालचंद और इसके अलावा जो इनके साथ थे लालचंद जोशी और रघुनाथ मेहता। तिथि थी इसकी फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 1945। इसके बाद आता है झालावाड़ प्रजामंडल। इसके जो संस्थापक थे वो थे मांगीलाल भव्य, कन्हैयालाल मित्तल एवं मकबूल आलम इसके उपाध्यक्ष थे और तिथि थी इसकी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर 1946। इसकी जो विशेषताएं हैं, ये राजस्थान का अंतिम प्रजामंडल था झालावाड़ प्रजामंडल, और इसके अलावा ये एकमात्र प्रजामंडल था जिसे वहां के शासक नरेश हरिश्चंद्र का समर्थन प्राप्त था। तो आज के जो अपने rajasthan GK का टॉपिक है और आज के जो प्रजामंडल का टॉपिक है उसमें इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSguruji के साथ जुड़े रहें। And thank you so much, thanks for watching.